Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं भिन्न का जोड़ बनाने के लिए, तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए। देखिए भिन्न के जोड़ बनाने के लिए हर का लसा करते हैं। तो देखिए हर क्या होता है, जो जिस बट्टा है उसके ऊपर वाले को अंश कहते हैं और इस बट्टा के नीचे वाले को हर कहते हैं। तो सभी हर का पहले लसा लेंगे, यानी कि लघुत्तम बनाएंगे। तो देखिए हर इस देखिए तीन का हर कितना है तो चार, तो यहाँ चार लिखेंगे। फिर इस वाले दो का हर कितना है तो तीन, तो यहाँ तीन लिखेंगे। फिर इस वाला एक का हर कितना है तो तीन, तो यहाँ पर तीन लिखेंगे। अब देखिए दो से तो सिर्फ एक ही वो कटेगा तो इसको छोड़ देना है। उसके बाद देखिए तीन से दो दो को कटने वाला है तो तीन से लगाएंगे, तो तीन से चार तो कटेगा नहीं, तो यहाँ पर चार उतार देना है। फिर देखिए तीन से तीन कटेगा एक बार में, और फिर तीन से तीन कट जाएगा एक बार में। अब बच गया तीन और चार बच गया है, तो ये दोनों को गुना करेंगे तो आ जाएगा बारह। एक को नहीं लिखना है, यानी कि लसा कितना आ गया तो बारह, तो यहाँ पर बारह लिख देना है। अब देखिए जो हर है उससे इसमें भाग देंगे और ऊपर वाले में गुना कर देंगे। तो देखिए चार से जब बारह को भाग देंगे, यहाँ पर एक समझ लीजिए, चार से बारह में जब भाग देंगे तो तीन बार में कटेगा बारह, और जब यहाँ पर जो तीन आया है इससे ऊपर वाले में गुना करेंगे तो यहाँ पर तीन है और तीन में तीन से गुना करेंगे तो यहाँ पर नौ हो जाएगा। और प्लस देखिए फिर तीन से बारह में भाग देना है, तो देखिए यहाँ तीन से बारह में जब भाग देंगे तो चार बार में कट जाएगा, और जब ये चार बार में कटा तो इस वाला चार से ऊपर वाले में गुना करेंगे तो चार से जब दो में गुना करेंगे तो आठ हो जाएगा, तो यहाँ पर आठ लिख देंगे। प्लस फिर तीन से बारह में भाग देंगे तो यहाँ पर देखिए तीन से बारह में भाग देंगे तो चार बार में कट जाएगा बारह। जब यहाँ पर जो चार बचा है इस वाले चार से ऊपर जो एक है उसमें गुना करेंगे तो चार से एक में गुना करेंगे तो चार ही हो जाएगा, तो यहाँ पर चार लिख देंगे। और बराबर अब ऊपर वाले सभी को जोड़ देना है और लिख देना है। नौ और आठ जोड़ेंगे तो सत्रह होगा, और सत्रह में जब चार जोड़ेंगे तो यहाँ पर इक्कीस हो जाएगा, तो यहाँ पर इक्कीस बटा बारह लिख देंगे। ये आंसर हो गया। तो एक और भिन्न का जोड़ देखते हैं। देखिए इस वाला भिन्न को जोड़ को भी उसी तरह से बनाएंगे जैसे पहले वाले में बनाए थे। सबसे पहले हर का लसा करना है। तो देखिए हर क्या दिया हुआ है, तीन का हर कितना है तो पाँच है, तो यहाँ पर पाँच लिखेंगे। फिर देखिए चार का हर कितना है तो पाँच, तो यहाँ पर पाँच लिखेंगे। फिर चार का हर कितना है तीन, तो यहाँ पर तीन लिख देना है। अभी सभी का लसा करना है। तो देखिए तीन से तो कटने वाला सिर्फ एक ही वो है, तो इसको छोड़ देना है, डायरेक्ट पाँच से इसमें भाग देना है। तो देखिए पाँच से पाँच कट जाएगा एक बार में, तो यहाँ पर एक लिख देंगे। फिर पाँच से पाँच कट जाएगा एक बार में, तो यहाँ पर एक लिख देना है। और देखिए पाँच से तीन कटेगा नहीं तो इसको इसी तरह से उतार देना है। अब देखिए यहाँ पर पाँच बचा है और तीन बचा है, तो पाँच और तीन को गुना करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, यानी कि लसा कितना हो गया तो पंद्रह, तो यहाँ पर पंद्रह लिख देना है। इस वाले हर से इसमें भाग देना है और ऊपर वाले में गुना कर देना है। तो पाँच से पंद्रह में भाग देंगे तो तीन बार में कट जाएगा और ये वाला तीन से ऊपर वाले में यानी कि अंश में गुना करेंगे तो तीन से तीन में गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा और प्लस। फिर देखिए पाँच से फिर पंद्रह में भाग देना है, तो पाँच से पंद्रह में भाग देंगे तो फिर तीन बार में पंद्रह कट जाएगा, तो फिर ये वाला तीन से ऊपर वाले चार में गुना करना है, तो तीन से जब चार में गुना करेंगे तो यहाँ पर बारह हो जाएगा, तो यहाँ पर बारह लिख देना है। फिर अब देखिए तीन से पंद्रह में भाग देना है, तो यहाँ पर तीन से पंद्रह में भाग देंगे तो पाँच बार में पंद्रह कट जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो पाँच है अब इस वाले पाँच से ऊपर वाले चार में गुना करेंगे तो पाँच से जब चार में गुना करेंगे तो यहाँ पर बीस हो जाएगा। अब ऊपर वाले सभी को जोड़ देना है, तो देखिए बीस और बारह जोड़ेंगे तो बत्तीस होगा। अब बत्तीस और नौ जोड़ेंगे तो यहाँ पर इकतालीस हो जाएगा और बटा पंद्रह ये आंसर हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इस तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।